हेलो इंजीनियर्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। इंजीनियर्स, मैं आप सभी का reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। और जनाब, आज हम देश की राजधानी दिल्ली में हैं और यहाँ पे एक Bridge का प्रोजेक्ट चल रहा है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपके Pile Cap का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। तो आज के सेशन में हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे कंस्ट्रक्शन site से कि पाइल के कैप का जो आपका steel का जो अरेंजमेंट है वो कैसे किया जाता है, इसमें हम बार को किस तरह से लेंग कराते हैं, उसके बारे में आज हम डिटेल में एनालिसिस कर रहे होंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, हम करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। तो इंजीनियर्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका Pile Cap का कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और Pile Cap बनाने से पहले हमारा पाइल का कंस्ट्रक्शन हो रहा होता है। तो आप इसमें देखेंगे ये हमारा जो Pile Cap है, सिक्स पाइल को बना के दिखाया गया है। यहाँ पे देखेंगे आपकी तीन पाइल्स इस साइड आ रही हैं और आपकी ये तीन पाइल इस साइड आ रही हैं। तो इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, सिक्स पाइल का ग्रुपिंग कर रहे हैं। तो Pile Cap बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो ये आपका पाइल है, ये आप यहाँ पे पाइल देख पा रहे हैं, इसका जो कट ऑफ लेवल है, तो इस कट ऑफ लेवल तक हम क्या करते हैं, सबसे पहले ये एक्सकवेशन करते हैं पूरा, ताकि जो हमारे लेबर्स हैं, जो वर्कर्स हैं, बहुत कंफर्टेबल के साथ यहाँ पे काम कर सकें। और यहाँ पे देखेंगे जैसा कि हमने ये पूरा एक्सकवेशन कर रखा है, तो ये आसपास की जो सॉइल है उसको होल्ड करने के लिए हमने यहाँ पे क्या रखा हुआ है, ये आपका फिफ्टी के जी का बैग रखा हुआ है, जिसमें हमने सॉइल को फिल करके एक प्रॉपर अरेंजमेंट में यहाँ पे लगाया हुआ है, ताकि जो सॉइल है वो आपका रिटर्न हो जाए और वो आपका सॉइल ना फैले, ताकि जो आपका काम है वो डिस्टर्ब ना हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा ये आपका Pile Cap है जिसमें हम सिक्स पाइल का अरेंजमेंट कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो आप ये बॉटम मैश देखेंगे तो बॉटम मैश में हम steel का तीन लेयर यूज़ कर रहे हैं। ये देखेंगे ये हमारा पहला लेयर है, आप इसको देख सकते हैं, जिसमें हम बत्तीस एम का बार यूज़ कर रहे हैं। और जो इसकी स्पेसिंग है वो आपका 150 fifty M M centre to centre, ये देखेंगे जो ये आपका बार है, इस बार के सेंटर से लेके इस बार के सेंटर तक जो ये हमारी स्पेसिंग है वो आपका 150 fifty M centre to centre है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो इसमें हम ये बार यूज़ कर रहे हैं वो हमारा कौन सा है, F E five hundred D है, मीन्स इसकी जो डक्टिलिटी है वो आपकी ज़्यादा है। तो ये हमारा पहला मेन बार है जो कि हम बत्तीस एम का यूज कर रहे हैं। इसके बाद देखेंगे ये हमारा दूसरा लेयर है, इस साइड से आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये हमारा क्या है, दूसरा लेयर है जो कि हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार है। ये भी आपका बत्तीस एम का बार है, सेम इसका जो स्पेसिंग है वो भी आपका 150 fifty M centre to centre है। तो इस तरह से ये आपका ये दूसरा लेयर है। तीसरा लेयर देखेंगे तो जो आपका ये एक्स्ट्रा बार है जो कि हम इस Pile Cap के लॉन्ग फेस में प्रोवाइड कर रहे हैं। Pile Cap का जो पूरा ये लॉन्ग फेस है, इसमें हम ये आपका एक बत्तीस एम का एक एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि बेंड नहीं होगा, बिल्कुल ये सीधा जाएगा। तो ये जो बॉटम मैश है इस Pile Cap का, वो तीन लेयर में इसका Reinforcement हो रहा है। और इसके साथ साथ आप देखेंगे यहाँ पे हमने ये फेस बार भी प्रोवाइड कर रखे हैं, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारे क्या है, फेस बार है।
जो कि आपका जो बॉटम से जो बार ऊपर जाएंगे और टॉप से जो बार नीचे आएंगे, इनको आपस में होल्ड करने का काम करता है। बहुत सारे इंजीनियर्स को इसमें कंफ्यूजन रहता है कि ये कौन सा बार है, तो ये आपका फेस बार है जो कि हम यहाँ पे केवल बारह एम का यूज़ कर रहे हैं। इंजीनियर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा ये Pile Cap है, इसका जो बॉटम वाला पार्ट है, बॉटम में जितना भी ये Reinforcement आएगा लेंथ की डायरेक्शन में आ रहा है, ब्रेथ की डायरेक्शन में आ रहा है। और यहाँ पे हमने लेंथ की डायरेक्शन में एक और आपका बत्तीस एम का एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड किया, जो कि शायद आपने अभी तक कहीं देखा होगा। अब हम इसके टॉप मैस की तैयारी करने जा रहे हैं। आने वाले कुछ एक, एक या दो दिनों में यहाँ पे आपका ये टॉप मैस बन रहा होगा। ये हमारा F E five hundred D है जो कि आपका बीस एम एम का है। ये हमारे Chair Bar है, तो इस Chair Bar को हम एक मीटर स्क्वायर में एक Chair Bar प्रोवाइड कर रहे होते हैं। जो हमारे ये Chair Bar है, जो ऊपर से आपका जो टॉप मैस आएगा, अभी सिर्फ ये नीचे आप बॉटम मैस देख पा रहे हैं, इसके बाद हम टॉप मैस बनाएंगे तो ये जो हमारे Chair Bar है वो टॉप मैस को होल्ड कर पाएंगे, उसको जिसके ऊपर हमारा टॉप मैस रेस्ट करेगा। इसलिए हम ये सारे Chair Bar प्रोवाइड कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने एक मीटर स्क्वायर में एक ये Chair Bar प्रोवाइड किया हुआ है। और यहाँ पे आप नीचे देखेंगे ये हमारा क्या है, Chair Bar का ये लेग है और ये लेग हम कुछ इस तरह से प्रोवाइड कर रहे होते हैं ताकि हमारा दो स्पेसिंग कवर हो जाए। और ये जो हमारा लेग है वो आपका मिनिमम आपका ये 300 mm का होता है। आप ये देख सकते हैं इस तरह से दो स्पेसिंग हमारी कवर हो जाए, इस तरह से हम इसको प्रोवाइड कर रहे होते हैं। तो इंजीनियर्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस Pile Cap में हम सिक्स पाइल को अरेंज कर रहे हैं, तो मैं आपको एक पाइल का थोड़ा ओवरव्यू दे देता हूँ। ये देखेंगे आप, ये पूरा एक पाइल है, उसी तरह से आपकी यहाँ पे छः पाइल कास्ट हुई हुई है। तो जो आप ये पाइल देख पा रहे हैं, इस पाइल का जो डायमीटर है वो आपका तकरीबन डेढ़ मीटर का है। आप देख सकते हैं, आपको इस चीज़ का फील हो रहा होगा। और इसमें आप देखेंगे जो इसके जो मेन वर्टिकल बार है, ये आपका पच्चीस एम का बार है। और आप इसमें देखेंगे हमने दो दो बार को आपस में ग्रुप किया हुआ है कि हम दो बार को एक साथ प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि आपके ब्रिजेस ब्रिजेस हैं, क्योंकि आपके ब्रिजेस इसमें बहुत हैवी लोड आ रहा होता है, तो इसको दो बार को हम आपस में वेल्ड करके प्रोवाइड कर रहे होते हैं। और आप इसमें देखेंगे यहाँ पे हमने एक हेलिकल रिंग प्रोवाइड किया हुआ है। ये देखेंगे ये हमारा ये हेलिकल रिंग है जो आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे लगा हुआ है। इसका जो पिच है, हेलिकल रिंग की जो स्पेसिंग है वो आपकी 100 mm सेंटर टू सेंटर यहाँ पे दी गई है। ये आपका हेलिकल Reinforcement है जो कि आपका शेयर को कम करने के लिए हम प्रोवाइड कर रहे होते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से हमने ये पूरा हेलिकल आपका रिंग यहाँ पे बांधा हुआ है, जो कि आपका जो मेन बार है उसको होल्ड करने के भी काम आएगा, साथ में जो आपका शेयर फोर्स आ रहा है उसको रजिस्ट भी कर रहा होगा। इंजीनियर्स, हम यहाँ पे Cover Block के बारे में भी देख लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे सिविल इंजीनियर्स को इस बात में कंफ्यूजन होता है कि जो बिल्डिंग में हम कवर प्रोवाइड कर रहे होते हैं, जो Bridge में कवर प्रोवाइड कर रहे होते हैं, उसमें क्या डिफरेंस होता है। आज हम Bridge की साइड पे खड़े हुए हैं, तो आज आज हम आपको Bridge के Cover Block के बारे में बताएंगे। बेसिकली हम Cover Block क्यों प्रोवाइड कर रहे होते हैं, ताकि जो आपका steel Reinforcement है वो आपका वेदर एक्सपोजर में ना जाए। आपके steel के आउटर से लेकर कॉन्क्रीट के आउटर तक की जो डिस्टेंस होती है उसको हम Cover Block बोल रहे होते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे जो Bridge में जो हम Cover Block प्रोवाइड करते हैं, दो तरह से प्रोवाइड कर रहे होते हैं। यदि आपका steel Reinforcement अर्थ फेस में आएगा तो वहाँ पे जो हमारा Cover Block होता है वो 75 mm का होता है। और अगर आपका steel Reinforcement आपका अर्थ फेस में नहीं आ रहा है, steel Reinforcement यदि नॉन अर्थ फेस में है तो वहाँ पे जो हम Cover Block प्रोवाइड करते हैं वो आपका 50 एम का होता है। तो आप ये देख सकते हैं ये हमारा क्या है, Pile Cap का Reinforcement चल रहा है और ये Pile Cap का ये बॉटम मैस है। तो इस बॉटम मैस में देखेंगे आप, ये हमारा Cover Block लगाया हुआ है और ये क्या है, आपका अर्थ फेस में आता है। इसका जो पार्ट है वो कॉन्क्रीट का नीचे हमने सिर्फ एक पीसीसी बेड बनाया हुआ है, बाकी आपका अर्थ फेस में आएगा क्योंकि इसके आसपास सॉइल हम लोग बैक फिलिंग में डाल रहे होंगे। तो ये कवर देख सकते हैं, ये आपका क्या है, 75 mm का ये Cover Block हमने लगाया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि ये आपका अर्थ फेस में आ रहा है, इसीलिए हम यहाँ पे 75 mm का Cover Block प्रोवाइड कर रहे हैं। इंजीनियर्स, जब हम पाइल की बात करते हैं तो आप पाइल चिपिंग के बारे में सुन रहे होते हैं। तो ये पाइल चिपिंग क्या होती है, आप उस बात को समझ लीजिए। जब हम पाइल की कंक्रीटिंग करते हैं तो उस समय जो कंक्रीटिंग होती है वो आपकी ग्राउंड लेवल तक होती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यहाँ पे ग्राउंड लेवल क्या है। तो ये जो हमारा पाइल है, इसमें जो हमने कंक्रीटिंग की होगी तो इसमें जो हमने कंक्रीट की कास्टिंग की है वो ग्राउंड लेवल तक हमने की थी। उसके बाद हमने क्या किया, इस पाइल को ब्रेक किया है, जिसको हम पाइल चिपिंग बोलते हैं। ब्रेक हम कहाँ तक कर रहे होते हैं, जो आपका पाइल कट ऑफ लेवल होता है। ये देखेंगे ये हमारा क्या है, कट ऑफ लेवल है। तो यहाँ तक ग्राउंड लेवल से लेके हमने ये पाइल कट ऑफ लेवल तक हमने इसका पूरा पाइल आपका ब्रेक किया हुआ है। इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, पाइल चिपिंग बोलते हैं। और इस दौरान जो हमारा ये steel Reinforcement रहता है वो थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है, जिसको हम बाद में सीधा कर रहे होते हैं। तो ग्राउंड लेवल से लेके जो आपका पाइल कट ऑफ लेवल है वहां तक आपका ये पूरा पाइल ब्रेक किया जाता है, जो मैनुअली भी हो सकता है और आपका पाइल ब्रेकर आता है उसके थ्रू भी हम कर रहे होते हैं। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस आपका ये पाइल चिपिंग कहलाता है। इंजीनियर्स, आज हम बात करेंगे चेयर के बारे में। जब आप फाउंडेशन की बात करते हैं, फुटिंग की बात करते हैं, तो उस समय आप चेयर के बारे में सुन रहे होते हैं। और जैसा कि आपको पता है यहाँ पे ये Pile Cap का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। तो इस Pile Cap में जो आपका ये Pile Cap का बॉटम मैस है और अभी कुछ दिनों बाद ये Pile Cap का ये टॉप मैस आएगा। तो इसको होल्ड करने के लिए हम यहाँ पे ये Chair Bar प्रोवाइड कर रहे हैं। तो Chair Bar में कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो Chair Bar का सबसे टॉप पोर्शन है उसको हम क्या बोलते हैं, ये आपका हेड होता है। और ये हमारा क्या है, Chair Bar का हाइट है। और सबसे नीचे जो आप ये देख रहे हैं ये हमारा क्या है, Chair Bar का, इसको हम लेग बोलते हैं। और ये जो लेग होता है वो कितना होता है, लेग हम इतना प्रोवाइड कर रहे होते हैं कम से कम आपका ये दो स्पेसिंग कवर हो जाए और ये मिनिमम आपका 300 mm का होता है। अब हम बात करेंगे इस के डायमीटर की, जो हमारा Chair Bar है उसका डायमीटर कितना होना चाहिए। तो जनाब जो आपका Chair Bar है उसका डायमीटर जो हमारा टॉप Reinforcement आएगा, जो हमारा टॉप मैस बनेगा इस Pile Cap का, तो उससे कम नहीं होना चाहिए। इतना आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा Chair Bar का जो Reinforcement है वो आपका टॉप मैस से कम नहीं होना चाहिए। क्लियर? तो इंजीनियर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ये Pile Cap का बॉटम मैस है वो बनके तैयार हो गया है। इसमें हमने ये Chair Bar भी लगा दी है और कुछ दिनों बाद इसका ये टॉप मैस का हम लेइंग करा रहे होंगे और ये टॉप मैस आपका बनके तैयार होगा। तो ये पूरा Pile Cap का Reinforcement कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें कॉन्क्रीटिंग कर रहे होंगे और उसके ऊपर फिर आपका जो पियर है उसका कंस्ट्रक्शन हो रहा होगा और इस तरह से आपका एक Bridge का प्रोसेस चल रहा होगा।
अगर इंजीनियर्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिए और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी तरह से आपको एज पर साइड हम आपको प्रैक्टिकल वीडियो दिखाते रहेंगे ताकि जो आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज है कंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग वो इंक्रीज होती रहे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much.